नमस्कार बेसिक सिक्षा नवचार चैनल में आप सभी का पुने हारदिक स्वागत है साथियों आज की हमारी वीडियों का विशे है प्रेर्णा साथि का पंजीकरन प्रेणा साथी का पंजीकरन किस प्रकार से किया जाए इसके विशे में हम आज विस्तार से जानकरी प्राप्त करेंगे सबसे पहले तो हम यह जान लें कि प्रेणा साथी किसको कहेंगे जैसे कि हम सब जानते ही हैं कि वर्तमान की विशम परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए विभाग के द्वारा मिशन प्रेड़ना की ईपाटशाला फेज फोर का संचालन किया जा रहा है लेकिन ईपाटशाला का पूरी तरह से लाब हमारे विभाग के बच्चे नहीं ले पा रहे हैं क्योंकि उनके पास उनके अविभावकों के पास परियाप्त मात्रा में संसादन जैसे की स्मार्टफोन इंटरनेट इत्यादि उपलब्द नहीं है इसी के विकल्ब के रूप में महनिदेशक महोदे के द्वारा एक नया कॉंसेप्ट लाया गया है प्रेणा साथी प्रेणा साथी कोन होगा प्रेणा साथी कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो गाउं का ही निवासी होगा और वह बच्चों का कोई परिचेत, कोई रिष्टेदार, कोई पडोसी या समुदाय का ऐसा व्यक्ति हो सकता है जो कि निस्वार्थ भाव से बच्चों की साहिता करने के लिए तयार हो बच्चों की सिक्षा के लिए वह अपने स्मार्टफोन और इंटरनेट का परियोग करके बच्चों की मदद कर सके जैसा कि आप सबको अवगत है कि इपार्शाला में अधिक से अधिक विद्यार्थियों को जोड़ने के लिए प्रेर्ण साथी कार्य करम की शुरुआत की गई है तो प्रेर्ण साथी के कार्य क्या होंगे इस पर भी हम थोड़ा सा एक नजर डाल लेते हैं प्रेर्ण साथी के कार्य होंगे कि वार्टसेप के माध्यम से जो राज्ये द्वारा साप्ताहिक सामगरी प्रेशित की जा रही है उसको अपने आसपास के अपने महुले के बच्चों को उस सामगरी को अपने मोबाइल के माध्यम से उपलब्द कराना बच्चों को पढ़ाना प्रेणा लक्षे एप पर बच्चों को विद्यार्थियों को 20-30 मिनट प्रति दिन अभ्यास कराना और शनिवार को विभाग के द्वारा आयोचित सापताई क्विज में अधिक से अधिक बच्चों का प्रतिभाग कराना ये होंगे प्रेणा साथी के दाईत्व प्रेणा साथी समुदाय का कोई भी व्यक्ति हो सकता है जैसे कि हमने बताया कोई पड़ोसी रिष्टेदार या कोई भी व्यक्ति लेकिन विद्याल्य में कारेरत कोई सिक्षामित्र प्रेणा साथी नहीं बन सकता अब हम बात करते हैं कि प्रेणा साथी का रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से किया जाए साथियों आप देख रहे होंगे कि आपके पास विभाग से इस प्रकार का एक मैसेज आ रहा होगा जिसमें की प्रेर्णा लक्षय एप को डाउनलोड करने के लिए दीख्षय एप को डाउनलोड करने के लिए लिंक दिये हुए है और नमबर 3 पर प्रेर्णा साथी के रेजिस्ट्रेशन के लिए भी लिंक दिया हुआ है इस लिंक पर ही हमें प्रेणा साथी का रेजिस्ट्रेशन करना है, तो आएए देखते हैं किस प्रकार से प्रेणा साथी का रेजिस्ट्रेशन किया जाएगा, प्रेणा साथी का रेजिस्ट्रेशन करने के लिए हम इस लिंक पर क्लिक करेंगे, ये देखिए, लिंक को टच कर पर्ते ही करते ही इस प्रकार से विंडो ओपन हो कर चाएगी इसके बारे कह आसे बात कर चुके हैं कि प्रेशन के दाइत्थ क्या होंगे rave कौन होगा अब हमें सिक्षकों से मेरी बात हुई वो इस विशह में अवगत नहीं है वे सोच रहे हैं कि प्रेणा साथी को स्वयम रजिस्ट्रेशन करना होगा तो आपकी ये दूइदा मैं दूर किये देती हूं कि प्रेणा साथी का रजिस्ट्रेशन प्रधाना ध्यापक को ही करना है अब हमने भर दिया इसके बाद प्रेणासाथी का लिंग इसमें पुरोश है तो पुरोश महिला पर हम क्लिक करेंगे प्रवीन हमने नाम भर तो पुरोश हमने इसका लिंग भर दिया मान लेजे 25 वर्ष है वह यहाँ पर प्रेणा साथी का हमें वाटसेप बढ़ ना है मान लेजिए हमने नमबर बहर दिया है प्रेणासाथी का WhatsApp नमबर ये भर दिया है, इसके बाद प्रेणासाथी का फोन नमबर, WhatsApp नमबर और फोन नमबर में अंतर है कि कुछ लोग WhatsApp नमबर अपना अलग रखते हैं, और Calling नमबर अलग रखते हैं, अगर दोनों नमबर सेम हैं, तो दोनों में सेम आएंगा, और अगर दोनों नमबर अलग अलग हैं तो अलग अलग नमबर यहां पर हम भर देंगे उसके बाद विद्याले का यूडाइस कोड इस तरह से विद्याले का यूडाइस कोड भर दिया जाएगा इसके बादे क्या प्रेर्णा साथी ने मदद करने के लिए विद्यार्थी चुने हुए है हाँ या नहीं यदि हाँ तो हाँ पर क्लिक करेंगे यदि नहीं तो नहीं पर क्लिक करेंगे जैसे ही हमने हाँ पर प्लिक किया तो विद्यार्थी की जानकारी हमें यहाँ पर देनी होगी प्रेणा साथी ने मदद करने के लिए कितने विद्यार्थी चुने है मान लिजे दो या जो भी उसकी संख्या है चार पांच जो भी वो हम यहाँ पर भर देंगे अब एक एक विद्यार्ती की डिटेल इसमें बढ़नी होगी इसमें विद्यार्ती का नाम जैसे हमने दो विद्यार्ती दिये हैं तो पहले विद्यार्ती एक का नाम फिर विद्यार्ती एक की कक्षा मालेजे विद्यार्ती एक का नाम हमने भर दिया राजू कक्षा के लिए पर कुलम आ गए मालेत। कख्षा ही राजुकी है 3 तो हमें कख्षा 3 भर दी। विद्यार्ति है कि अभिभावक का फ़िण नमबर भरा जाएका यहां पर। नेयुका यहां फिदिया फोन नंबर भर दिया गया है। इसके बाद है क्या प्रेणा साथी ने एक से अधिक चात्रों को चुना है तो हम हाँ पर क्लिक करेंगे और नहीं चुना है तो हम नहीं पर यदि उसने एक ही विद्यारती चुना है तो हम नहीं पर क्लिक करेंगे अब इसी प्रकार से दूसरे विद्यारती की जानकारी हमें हमें प्रेड़ना साथी की जानकारी registered करनी होगी यह link यहां भी आपको दिखा दिया गया है जिस पर की प्रेड़ना साथी का registration किया जाएगा और इस link को मैं description box में भी दे दोंगी वीडियो के description box में से भी आप यह link ले सकते हैं आशा है आपको पूरी प्रिक्रिया समझ आ गई होगी और आपको अब प्रेड़ना साथी का registration करने में कोई समस्या नहीं आएगी धन्यवाद